नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। महाराष्ट्र में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी कि एनसीपी को लेकर राजनीति गर्म है। चुनाव आयोग में एनसीपी की लड़ाई जीतने के बाद अजीत पवार कोई कोताही बरतने के मूड में नहीं है। हालांकि चाचा और भतीजे में दूरी और ज्यादा बढ़ती जा रही है। बयानबाजी भी खूब देखने को मिल रही है। पार्टी छिन जाने के बाद अब शरद पवार का दर्द छलका है। शरद पवार ने बड़ी मायूस होते हुए कहा कि जिसने पार्टी बनाई उसी से छीन लिया गया। वहीं दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि अजीत पवार जीतने के बाद भी परेशान नजर आ रहे हैं। तो महाराष्ट्र में चाचा और भतीजे की हालत पर तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। चुनाव आयोग के फैसले से हैरानी क्यों? फैसले पर क्यों छलका शरद पवार का दर्द? क्यों कहा दूसरों को सौंप दी हमारी पार्टी? कैसे सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गई लड़ाई? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और महाराष्ट्र की राजनीति के चाणक्य कहे जाने वाले शरद पवार की मुश्किलें बढ़ा दी है, उनको रोने पर मजबूर कर दिया है। हालांकि शरद पवार से पार्टी छिन जाने के बाद ये सिर्फ उनके लिए बड़ा झटका नहीं है, बल्कि इंडी गठबंधन के लिए सबसे बड़ा झटका है, जिस वजह से कांग्रेस शरद पवार के साथ आई थी, अब वो तो रहा ही नहीं, इसलिए कांग्रेस भी परेशानी में पड़ गई है। स्टोरी में आगे बताएंगे कि अजीत पवार को रह रहकर तंग कर रहा वो कौन सा एक ख्वाब, लेकिन सबसे पहले चुनाव आयोग के फैसले पर शरद पवार ने क्या कहा वो बताते हैं। दरअसल चुनाव आयोग ने कुछ दिन पहले ही एनसीपी को लेकर एक बड़ा फैसला सुनाया था। आयोग ने अजित गुट को ही एनसीपी का असली हकदार बना दिया, जिसके बाद चुनाव आयोग ने पार्टी का नाम और निशान अजित गुट को दे दिया। आयोग के इस फैसले से चाचा शरद पवार और भतीजे अजित पवार के बीच पड़ी दरार और भी बढ़ गई। शरद पवार ने आयोग के फैसले पर हैरानी भी जताई। इस मामले में उनका बयान अब सामने आया है। शरद पवार का कहना है कि चुनाव आयोग का फैसला आश्चर्यजनक और चौंकाने वाला था। उन्होंने कहा कि जिसने पार्टी बनाई, जो पार्टी का संस्थापक था, आयोग ने उसी से पार्टी छीन ली और उसे दूसरों को सौंप दिया। पवार ने कहा कि इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है। उन्होंने ये भी बताया कि इस फैसले के खिलाफ उनके गुट ने सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी। पवार की इस बातों से पार्टी छिन जाने का दर्द साफ तौर पर छलक रहा है। वहीं शरद पवार ने कहा कि किसी भी पार्टी की विचारधारा बेहद अहम होती है, उसी विचारधारा से लोग पार्टी से जुड़ते हैं। पवार ने कहा कि उन्हें यकीन है कि जनता भी चुनाव आयोग के फैसले का समर्थन नहीं करेगी। उन्होंने न सिर्फ हमारा चुनाव चिन्ह छीना है, बल्कि हमारी पार्टी को भी छीनकर दूसरों को थमा दिया। आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने एनसीपी का नाम और उनका चुनाव चिन्ह घड़ी आधिकारिक रूप से अजित पवार गुट को दे दी है। इस मामले में 10 बार सुनवाई की गई, जिसका बाद में आयोग ने यह फैसला सुनाया। आयोग के फैसले पर अजित गुट ने जहां खुशी जताई तो वहीं शरद गुट में मायूसी छाई रही। आयोग के फैसले के बाद शरद पवार ने सुप्रीम कोर्ट में जाने का फैसला किया। पिछले साल 2 जुलाई को अजित पवार एनसीपी के कई विधायकों के साथ महाराष्ट्र की शिंदे सरकार में शामिल हो गए थे। इसके बाद उन्हें महाराष्ट्र का उप मुख्यमंत्री बना दिया गया था। इसके बाद से चाचा भतीजे के बीच पार्टी को लेकर जंग शुरू हो गई। अजीत के इस कदम से शरद पवार को बड़ा झटका लगा था। कुछ समय बाद अजीत ने शरद पवार को एनसीपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से हटाने का ऐलान कर खुद को पार्टी का नया राष्ट्रीय अध्यक्ष घोषित कर दिया। इसके बाद ये मामला चुनाव आयोग पहुंचा, जहां आयोग ने अजित पवार गुट के हक में फैसला सुना दिया। आयोग का कहना है कि विधायकों की संख्या का बहुमत अजीत गुट के पास ज्यादा है, इसलिए उसने एनसीपी का नाम और चुनाव चिन्ह हासिल किया। बता दें कि शरद पवार के गुट ने चुनाव आयोग के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील की है। हालांकि आयोग का कहना है कि अजित पवार के पास ज्यादा विधायकों का समर्थन था, जिसके चलते यह फैसला उनके हक में किया गया। दूसरी ओर अजित पवार का गुट भी सुप्रीम कोर्ट गया है और उसने इस मुद्दे को लेकर कैविएट दाखिल की है। अजित गुट की मांग है कि अगर शरद पवार की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करके कोई फैसला दे तो उस मामले में अजित गुट का भी पक्ष सुना जाए। इतना ही नहीं, शरद पवार ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए बीजेपी पर हमला बोला है। दावा किया कि जब कोई सत्तारूढ़ भाजपा का विरोध करता है तो सत्ता का दुरुपयोग स्पष्ट दिखाई देता है। उन्होंने दावा किया कि ईडी ने देश भर में जांच की है, जिसमें 2005 से 2023 तक 6000 मामले दर्ज किए, लेकिन 25% मामलों में पर्याप्त निष्कर्ष प्राप्त हुए और 85% मामले विपक्ष के नेताओं से जुड़े थे। आगे शरद पवार ने दावा किया कि जब से भाजपा सत्ता में आई है, इस पार्टी के किसी भी नेता को ईडी की कार्रवाई का सामना नहीं करना पड़ा है। इसके अलावा पार्टी के सत्ता में आने के बाद भाजपा नेताओं के खिलाफ जांच रोक दी गई है। बारामती लोकसभा क्षेत्र से जुड़े एक सवाल के जवाब में शरद पवार ने कहा, मैं आगामी चुनाव नहीं लड़ने जा रहा हूं। बारामती के लोग सीधे और सरल हैं, वो सही फैसला लेंगे। बता दें कि पुणे जिले का बारामती शरद पवार का राजनीतिक गढ़ माना जाता है। अब आपको बताते हैं कि एनसीपी पर कब्जा मिलने के बावजूद अजीत पवार को कौन सी बात परेशान कर रही है। अजीत पवार महाराष्ट्र की राजनीति का वो कद्दावर नेता जो सरकार बनाने और उसे पलटने की भी ताकत रखता है। हाल के सिनेरियो को देखें तो ये बात बिल्कुल सही साबित होती है कि जिस तरह चाचा शरद पवार से उन्होंने राजनीतिक गुण सीख कर उन्हें ही पटखनी दी है, उससे साबित होता है कि राजनीति के एक मचे हुए खिलाड़ी हैं। एनसीपी पार्टी और उसका चुनाव चिन्ह अब अजीत पवार के पास है। जाहिर है राजनीति में उनका कद और भी बढ़ गया है, साथ ही बढ़ गई है वो मांग जिसकी चाहत खुद अजीत पवार को भी है। दरअसल एनसीपी में अजीत पवार को साल 2024 में होने वाले विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री बनाने की चर्चा हो रही है।
Pune में पार्टी की एक बैठक के दौरान पार्टी नेता धनंजय मुंडे और छगन भुजबल ने कार्यकर्ताओं से अजीत पवार को मुख्यमंत्री बनाने की अपील की। हालाँकि इस बीच अजीत पवार ने इस तरह की बात करने से मना कर दिया। बैठक में धनंजय मुंडे भुजबल ने सवाल उठाया कि 1999 और 2004 में पार्टी को ज़्यादा सीटें मिली थी, बावजूद इसके एनसीपी ने अजीत पवार को मुख्यमंत्री नहीं बनाया। दोनों नेताओं ने कार्यकर्ताओं से अपील की और कहा कि आने वाले विधानसभा चुनाव में अजीत दादा को सीएम बनाया जाए। इस बीच अजीत पवार ने नेताओं की इस बात पर खेद ज़ाहिर करते हुए सीएम ना बनाने को कहा, साथ ही अपने नेताओं को मुख्यमंत्री न बनाने की अपील की। लेकिन कहते हैं कि जब कद बढ़ता है तो इंसान के सपने भी बड़े हो जाते हैं। अजीत पवार के मुख्यमंत्री बनने की उनकी चाहत किसी से छिपी नहीं है। कई बार वो अपने इस ख्वाब के बारे में बता भी चुके हैं। अब तो उनके पास एनसीपी जैसी बड़ी और नामी पार्टी भी है। ऐसे में ज़ाहिर है उनकी नजर सीएम की कुर्सी पर होगी। भले ही वो मना कर रहे हैं, लेकिन उनका ये ख्वाब रह रह कर उन्हें तंग जरूर करता होगा। महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनना अजीत पवार का शुरू से ही सपना रहा है। चाचा शरद पवार ने भी उनका ये सपना पूरा नहीं किया। वहीं अब राह और भी कठिन हो गई है। उनके सामने बीजेपी और शिवसेना के दो बड़े नेता खड़े हैं। अजीत पवार गुट के नेताओं के फैसले के बाद महागठबंधन के अन्य नेताओं ने भी अपनी पसंद का मुख्यमंत्री तय कर लिया है। लाखनी में एक कार्यक्रम के दौरान चंद्रशेखर कृष्ण राव ने कहा कि 2024 में देवेंद्र फडणवीस को दोबारा मुख्यमंत्री बनाने का फैसला है। तो वहीं शिंदे गुट के मंत्री अब्दुल सत्तार ने एकनाथ शिंदे को फिर से मुख्यमंत्री बनाए जाने की बात कही। जिस तरह से महागठबंधन में चुनाव से पहले मुख्यमंत्री पद को लेकर चर्चाओं का दौर शुरू हो गया है, उससे लग रहा है कि इस बार महाराष्ट्र की सियासत में काफी कुछ देखने को मिल सकता है। हालाँकि जनता का वोट किस पार्टी को मिलेगा और राज्य की बागडोर कौन संभालेगा, ये तो वक्त ही बताएगा। उससे भी बड़ा सवाल ये है कि बीजेपी का हाई कमान क्या फैसला लेगा। फिलहाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को साल 2024 के लोकसभा चुनाव में हराने के लिए जून 2023 में विपक्षी दलों ने इंडी गठबंधन बनाया। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के वापस एनडीए में जाने के बाद से लगातार इंडी अलायंस का कुनबा छोटा होता जा रहा है और जो बचे हैं उनकी ताकत छिन जा रही है। इनमें एक अहम नाम महाराष्ट्र के चाणक्य के तौर पर विख्यात शरद पवार का है। शरद पवार से उनके ही भतीजे ने बगावत करके पार्टी हथिया ली, जिसके बाद से विपक्षी गठबंधन की हालत भी अब खराब होती दिख रही है। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। किसी और मुद्दे के साथ फिर से पेश होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।